Hello friends, welcome to up to date facts और आप देख रहे हैं Up2Date Facts का फुल डे न्यूज़ एपिसोड। देश के स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा है कि अगस्त तक देश में बच्चों के लिए कोरोना वैक्सीन की व्यवस्था की जाएगी। कर्नाटक के मुख्यमंत्री येडियूरप्पा के इस्तीफा देने के बाद कर्नाटका के गृह मंत्री basavaraj bommai को नए मुख्यमंत्री के तौर पर चुना गया है। फ्रांस ने कहा है कि वो भारत को 2021 के आखिर तक 35 राफेल जेट्स की डिलीवरी देगा। अब तक फ्रांस भारत को 26 जेट्स की डिलीवरी दे चुका है। पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल दाखिल की गई थी, जिसमें कहा गया था कि भारत की सड़कों पर भिखारियों को भीख मांगने से रोका जाए क्योंकि इससे कोविड नाइन्टीन के फैलने का खतरा रहता है। सुप्रीम कोर्ट ने आज कहा है कि सुप्रीम कोर्ट भिखारियों को भीख मांगने से नहीं रोक सकती और दिल्ली और केंद्र सरकारों को आदेश दिया है कि वो भिखारियों और बेघर लोगों के लिए वैक्सीनेशन की व्यवस्था करे। गुजरात में कोरोना के कारण अगर किसी बच्चे के माँ-बाप की मौत हो जाती है तो गुजरात सरकार ने उस बच्चे को 21 वर्ष की उम्र होने तक हर महीने 4000 रुपये देने का फैसला किया है। और अगर किसी बच्चे के सिर्फ माँ या बाप की मौत हो जाती है तो उस बच्चे को गुजरात सरकार ने हर महीने 2000 रुपये देने का फैसला किया है। और अगर ये बच्चे 21 साल की उम्र होने के बाद हायर स्टडीज़ कंटिन्यू करना चाहते हैं तो 24 साल की उम्र होने तक गुजरात सरकार ने इन बच्चों को 6000 रुपये प्रति महीने देने का फैसला किया है। ओडिशा के पुरी शहर में अब से दिन के चौबीसों घंटे पीने का पानी नल के जरिए सप्लाई किया जाएगा। ऐसा करने वाला पुरी भारत का सबसे पहला शहर बन गया है। केंद्र सरकार ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के नियमों को बनाने के लिए जनवरी 9 2022 तक का समय मांगा है। पोर्नोग्राफी केस में अरेस्ट किए गए बॉलीवुड अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी के पति raj kundra के जुडिशियल कस्टडी को महाराष्ट्र के एक कोर्ट ने 14 दिन के लिए बढ़ा दिया है। गुजरात राज्य में स्थित हड़प्पन काल के एक शहर धोलावीरा को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में शामिल किया गया है। इस शहर को 4500 साल पुराना बताया जाता है। पिछले दिनों तेलंगाना में स्थित ककातिया रुद्रेश्वर मंदिर को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में शामिल किया गया था। भारत के पर्यावरण मंत्रालय का कहना है कि भारत में 2019 के मुकाबले 2020 में 31.6% ज़्यादा ई वेस्ट जनरेट हुआ है। भारत में 2020 में 10,14,000 टन ई वेस्ट जनरेट हुआ है। असम और मिजोरम के बॉर्डर पर असम और मिजोरम पुलिस के दरमियान हुई झड़प में असम पुलिस के 5 जवान शहीद हो गए और एक एसपी घायल हो गए। दोनों राज्यों के पुलिस ने एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाए। मिजोरम पुलिस का कहना था कि असम पुलिस ने एक बॉर्डर चेक पोस्ट पर हमला किया था और असम पुलिस का कहना था कि मिजोरम पुलिस ने लाइट मशीन गन्स का इस्तेमाल किया था। असम पुलिस ने मरने वाले जवानों के परिवार वालों के लिए 50 लाख परिहार धन का ऐलान किया है और इंजर्ड होने वाले के लिए 1 लाख परिहार धन का ऐलान किया है।
पुणे के रहने वाले बारहवीं कक्षा के छात्र अनीश योगेश कुलकर्णी ने बासठवीं इंटरनेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड 2021 में सिल्वर मेडल हासिल किया है। महाराष्ट्र में भारी बारिश, लैंडस्लाइड्स और तूफान के कारण मरने वालों की संख्या दो सौ इक्यावन हो गई है और 100 से ज़्यादा लोग अब तक लापता हैं। महाराष्ट्र में दो लाख से ज़्यादा लोगों को अपना घर छोड़ सुरक्षित स्थानों पर जाना पड़ा है। पश्चिम बंगाल सरकार ने फैसला किया है कि वो पेगासस स्पाईवेयर मामले की जांच के लिए एक इंक्वायरी कमीशन बिठाएगी। इस इंक्वायरी कमीशन में सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस मदन बी लोकुर और कलकत्ता हाईकोर्ट के पूर्व चीफ जस्टिस ज्योतिर्मय भट्टाचार्य भी शामिल होंगे। यूके के एक कोर्ट ने भगोड़े विजय माल्या को बैंकरप्ट या दिवालिया करार दिया है। उत्तर और दक्षिण कोरिया की सरकारों ने तकरीबन ढाई साल के बाद अपने बीच राजनीतिक संबंधों और कम्युनिकेशन को बहाल करने का फैसला किया है। अफ्रीकी देश नाइगर के पश्चिमी इलाके में आज आतंकवादियों ने एक गांव में चौदह लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने कहा है कि वो 2021 के आखिर तक इराक में अपने सभी सेना कार्यों को ख़त्म कर देगा। जर्मनी के शहर लेवरक्यूसन के केमिकल कंपनीज के कॉम्प्लेक्स में एक ब्लास्ट हो गया, जिसमें 16 लोग इंजर्ड हो गए और एक की मौत हो गई। पांच अब तक लापता बताए जा रहे हैं। लेवरक्यूसन शहर के अधिकारियों ने लेवरक्यूसन के शहरियों से कहा है कि वो गर्मी और धुएं से बचने के लिए घर में रहें और अपनी अपनी खिड़कियों को बंद रखें। अफ्रीकी देश टूनीशिया में लोग सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। लोग सरकार के कोविड क्राइसिस मैनेजमेंट पर गुस्साए हुए हैं। इस विरोध प्रदर्शन के चलते देश के राष्ट्रपति कईस सईद ने देश के प्रधानमंत्री हिशेम मेशिशी को डिसमिस कर दिया और देश की पार्लियामेंट को 30 दिन के लिए सस्पेंड कर दिया। इटाली के सार्दिनिया प्रांत में लगी आग के कारण बीस हज़ार हेक्टेयर ज़मीन जल गई और तकरीबन 900 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया। अफ्रीकी माइग्रेंट्स को ले जा रही एक नौका आज लीबिया के तट के करीब डूब गई। इस नौका पर पिचहत्तर माइग्रेंट्स सवार थे। इसमें 18 को बचा लिया गया है और सत्तावन अब तक लापता हैं। olympic updates. भारत की हॉकी मेंस टीम ने आज पूल ए के मुकाबले में स्पेन को थ्री ज़ीरो से हरा दिया। इसी तरह बैडमिंटन मेंस डबल्स में ग्रुप स्टेज में भारत के सत्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने यूके के बेन लेन और शॉन वेंडी को हरा दिया, लेकिन क्वालिफाई नहीं कर पाए। टेबल टेनिस के मेंस सिंगल्स के राउंड थ्री में आज चाइना के लॉन्ग मा ने भारत के शरद कमल को चार एक से हरा दिया।
सेलिंग के विमेंस इवेंट में आज one person dinghy laser radial में भारत की नेत्रा कुमारन रेस फाइव में बत्तीसवें नंबर पर रही और रेस सिक्स में अड़तीसवें नंबर पर रही। इसी तरह सेलिंग के मेंस इवेंट के one person dinghy laser radial में भारत के विष्णु सरवनन रेस फोर में तेईसवें नंबर पर रहे और रेस फाइव में बाईसवें नंबर पर रहे। इसी तरह रेस सिक्स में वो बारहवें नंबर पर रहे। इसी तरह सेलिंग के मेंस स्किफ मुकाबले में भारत के गणपति केलापांडा और वरुण ठाकर अठारहवें नंबर पर रहे। बॉक्सिंग के विमेंस इवेंट के वेल्टरवेट कैटेगरी यानी 64 टू 69 केजी इवेंट के राउंड ऑफ 16 में आज भारत की लवलीना बोर्गोहेन ने जर्मनी की नादिया एपेज को 3-0 से हराकर क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह बना ली है। शूटिंग इवेंट के 10 metre air rifle mixed team के क्वालिफाइंग स्टेज वन में भारत की एलेवेनल वेलारीवन और दिव्यांश सिंह पंवार की जोड़ी और अंजुम मुदगिल और दीपक कुमार की जोड़ी हारकर मेडल रेस से बाहर हो गई। इसी तरह 10 metre air pistol mixed event के स्टेज वन में भारत की मनु भाकर और सौरभ चौधरी की जोड़ी हारकर मेडल रेस से बाहर हो गई। ओलंपिक medals tally में जापान 10 गोल्ड, 3 सिल्वर, 5 ब्रॉन्ज के साथ पहले स्थान पर है। United States of America 9 gold, 8 silver, 8 bronze के साथ दूसरे स्थान पर है। चाइना 9 गोल्ड, 5 सिल्वर, 7 ब्रॉन्ज के साथ तीसरे स्थान पर है और रशियन ओलंपिक कमेटी 7 गोल्ड, 7 सिल्वर, 4 ब्रॉन्ज के साथ चौथे स्थान पर है। भारत एक सिल्वर के साथ उनचालीसवें स्थान पर है। जानते हैं कैसे रहे भारत के शेयर बाजार। सेंसेक्स आज दो सौ तिहत्तर पॉइंट्स नीचे गिरकर बावन हज़ार पाँच सौ अठहत्तर पे बंद हुआ और निफ्टी अठहत्तर पॉइंट्स नीचे गिरकर पंद्रह हज़ार सात सौ छियालीस पे बंद हुआ। एमसीएक्स में सोने की कीमत आज प्रति 10 ग्राम सैंतालीस हज़ार छः सौ सत्रह रुपये रही और चांदी की कीमत प्रति एक किलो छियासठ हज़ार पाँच रुपये रही। रुपया आज डॉलर के मुकाबले पाँच पैसे नीचे गिरकर चौहत्तर पॉइंट चार सात पे बंद हुआ और इंटरनेशनल मार्केट्स में ब्रेंट क्रूड की कीमत प्रति बैरल चौहत्तर पॉइंट सात नौ डॉलर्स रही। आज की कोरोना अपडेट्स। भारत में पिछले 24 घंटों में कोरोना के उनतीस हज़ार छः सौ नवासी मामले सामने आए और टोटल केसेस की तादाद तीन करोड़ चौदह लाख चालीस हज़ार नौ सौ इक्यावन हो गई। भारत में पिछले 24 घंटों में कोरोना से बयालीस हज़ार तीन सौ तिरसठ लोग रिकवर कर गए और टोटल रिकवर होने वाले की तादाद तीन करोड़ छः लाख इक्कीस हज़ार चार सौ उनहत्तर हो गई। भारत में पिछले 24 घंटों में कोरोना की वजह से 415 लोगों की मौत हो गई और टोटल मौतों की तादाद चार लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ बयासी हो गई। भारत में पिछले 24 घंटों में छियासठ लाख तीन हज़ार एक सौ बारह लोगों को वैक्सीनेट किया गया और टोटल वैक्सीनेशन डोजेस की तादाद चौवालीस करोड़ उन्नीस लाख बारह हज़ार तीन सौ पचानवे हो गई। भारत में करंट एक्टिव केसेस की तादाद तीन लाख अट्ठानवे हज़ार एक सौ है। दोस्तों, ये थी आज की फुल डे न्यूज़। अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।